नमस्कार में उप्रिया आज है 19 फरवरी चुले जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को भारतिय नौसेना ने निकाली रिख्थियां भारतिय नौसेना ने हाली में ट्रेडमान के 1169 पोस्ट पर आवी दिन की मांग की है इन पदों के लिए सक्षनिक योगिता की बात करें तो अभिरतियों के पास मैट्रिक और ITI की डिग्री होना अनिवार है इच्छो कोरियों के मिद्वार अंतिम तारीक 7 मार्च 2020 तक आथिकारिक पेपसाइट www.joinindiannavy.gov.in पर जाकर आवी दिन भर सकते हैं इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी भी नीचो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिएगे वेब लिंग पर जाकर ले सकते हैं बिहार में बनाए जाएंगे लगभग 12 लाख नए राशन कार्ड बिहार में जल्द ही लगभग 12 लाख राशन कार्ड बनाए जाने हैं खादेव भाग प्रदेश की बरतमान राशन कार्ड संख्या को बढ़ाने की जुगत में जुट गया है जोसके तहट पूरे 11.50 लाख नए राशन कार्ड बनाने की पहल शुरू की जा रही है जुलावार पात्र राशन कार्ड धारकों को निशान दे ही कर ली जाएगी सरकार ने इस प्रस्ताफ को सैधानतिक तोर पर इसको लेकर सहमती दे दी है दरसल खादेव भाग मुख्यमंत्री की मंशा के अनुसार सभी पात्र व्यक्तियों को सरकार राशन मुहया करवाने की दाएरे मिलाने की पहल कर रही है आधिकारिक सूट्रों के मुताबिक फिलहाल 11.50 लाग से अधिक राशनकार धारकों को अतिरिक्त आवंटन और मांगा जा रहा है जानकारी के मुताबिक सरकार से हरी जंडी मिलते ही पहचानने गये पात्र लोगों के राशनकार की छपाई शुरू कर दी जाएगी बिहार में मौसम अब लेगा करवट बिहार के मौसम में बड़ा बदलाव देखने को मिलने वाला है मौसम विज्यानिकों की माने तो बिहार में ओसत उचितम तापमान 27 डिग्री से अधिक हो चुका है जो सामाने से 1-2 डिग्री सेल्सियस उपर दर्च किया गया है जिसके बाद अगले 24 घंटे में उचितम तापमान में भी इजाफिक यूमीद जताई जा रही है हाला कि जहां एक तरफ बिहार बासियों को ठंड से राहत मिलने की उमीद जताई गई है मौसम विज्यानिकों की माने तो पतनہ, गया, नालंदा, शेखपुर, आवेगू सराई, लखी सराई, नवादा, बकसर, भोजपूर, रोहतास, भबुवा, और अंगाबा, जहनबाद, और अर्वल में कुछ जगों पर तेज हवा के साथ हल्की बुन्दा बांदी हो सकती ह प्रेक्षा के लिए नोटिफिकेशन जारी परिफ्षा की संभावे तारीक 8 अप्रील बताई जा रही है सहरसा के उग्रतारा स्थान में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास सहरसा जुले की महीशी में स्थित है उग्रतारा स्थान यह प्रमुक शक्ती पीठों में से एक है मंदर का निर्मान सन 1735 में रानी पदमावती ने कराया था यहां बिहार के अतरिक्त नेपाल के श्रधालू भी बड़ी संख्या में पहुचते हैं बंगाल के साधग भी यहां वर्ष भर पहुचते रहते हैं पांचवी क्लास तक के सभी स्कूल मार्च से हो सकते हैं शुरू कुरूना काल के लंबे समय के अंतराल के बाद अब प्राथ्मिक स्कूलों को भी खोलने की त्यारी हो रही है स़क्षाव भभाग ने इसके लिए तैयार या पूरी कर ली है जिसके बाद शात्रों के लिए स्कूल खोलने का रास्ता साफ हो जाएगा आपको बता दे कि अलग-अलग फेज के तहट पहले ही कक्षा 6 से 12 तक की कक्षाएं कोचिंग संस्तान और उच्छ सिक्षन संस्तान को खोला जा चुका है नेपाल से सस्ता पेट्रोल ला रहे हैं बिहार नेपाल सीमा पर बसे लोगों ने पेट्रोल की कीमते महंगी होने का एक नया तोड निकाल लिया है नेपाल से सटे बिहार के जिलों में लोग पेट्रोल लाने पडोसी देश नेपाल जा रहे हैं अररिया और किशन गंज जिले से पेट्रोल तसकर पकडंडियों के सहारे नेपाल के रास्ते पेट्रोल लाकर उसकी तसकरी सस्ते में कर रहे हैं आपको बता दे कि नेपाल में इस समय पेट्रोल की कीमत भारत के मुकाबले 22 रुपे प्रती लीटर तक सस्ती है आपको ये भी विक्रहा सस्ता तेल भारत से ही जाता है IOC, नेपाल और इर्धन सप्लाई खरीद मुले पर ही करता है और नेपाल से केबल रिफाइनरी शुरुक लिया जाता है इस सम्मध में पुलिस और SSB के जवानों ने सीमावर्ते इलाके में चौक सी तेज़ कर दी है वहीं दूसरी तरफ नेपाल से पिट्रोल की तसकरी होने का बुरा खामियाजा बिहार के सीमावर्ती जिलों में पिट्रोल पंप मालिकों को भोगतना पढ़ रहा है भूमी सुधार और राजस्व विभाग ने राज्यों में शुरू किया DCLR मॉड्यूल जमीन मामले में बढ़ रही शुकायतों को ध्यान में रखते वे राजमे अलियमित्ता को समाप करने के लिए राजस्व और भूमी सुधार विभाग ऑनलाइन प्रक्रिया बढ़ाने पर लगातार काम कर रहा है पिछले दिनों विभाग के माध्यम से राजमे ऑनलाइन DCLR मॉडियूल लागू किया गया इसके लागू होने के कारण विभाग में व्याप्त रहष्टाचार को रोकने में मदद मिलने की उमीद जोताई गई है खबरों की माने तो इस मॉडियूल की मदद से राजमे दाखिल खारिट संबंधी आदेशों का पालन अंचलाधिकारी के लिए आवश्यक हो गया है जिसके बाद अब अंचलाधिकारी के माध्यम से भूमे विवाद में लिये गए फैसलों के खिलाब DCLR कारियाले में ऑनलाइन अपील की जा सकेगी सीधे इमेल के माध्यम से अब कोई भी आदेश जादी किया जाएगा जलवायो परिवर्तन को रोकने के लिए सिर्फ बिहार में ही हो रहा है काम उक्तबाते ग्रामीन विकास मंत्री शरवन कुमार ने कही है इस बावत बीते दिन ग्रामीन कारियाले मंत्री शरवन कुमार धनरुआ में विश्व बैंक से बने पंचायत सरकार भवन सित जीविका का CLS कारियाले का उदखाटन करने पहुचे थे जहां पहुचकर उन्होंने अपना बयान जारी करते भी कहा है कि बिहार देश का पहला ऐसा राज्य है जहांपर जलवायो परिवर्तन को रोखने के लिए कई काम किये जा रहे हैं इतना ही नहीं जोरान उन्होंने यह भी कहा है कि जलवाईयों परिवर्तन को रोकने के लिए कई कार्य बिहार में किये जा रहा है। जहां बिहार में विपक्षी नेताउं ने जम कर प्रदर्शन किया पुरशी कानून के विरोध में जमालपूर मुंगेर के किसान मुंगेर रेल्वे स्टेशन की पट्री पर उतर कर विरोध करते देखे गए। जिस बात का डर्था वही हुआ लोजपा के बागी नेता केश्वफ सिंग ने जिस बात की भविश्यवानी की थी वही सही साबित हुई। जिसके बात लोजपा पार्टी और चुराग पासवान को बड़ा जटका लगा है। जिसके तहित लोजपा के लगभग 208 नेताओं ने जदियू की सदस्ता बीते दिन ग्रहन करने का काम किया है। जिसके बात जानकारों की माने तो पार्टी के कई प्रकोष्ट के अध्यक्ष और जिला अध्यक्षों ने पाला बदल कर जनता दल्ग उनाइटिट का दामन थामने का काम किया है। जिसके तहत नेपाल बॉर्डर से सुपॉल सहरसा होते वे कटिहार के कुरसेला तक कोसी नदी में पल रहे डॉल्फिन कच्छवा पंच्छी साप सहित अन्य जलिये जीव के सर्वेक्षन का काम शुरू हो गया है। हाला कि अब स्कूल संस्थानों को धीरे धीरे खोला जा रहा है। हाला कि इस पूरे मामले में सीबी आई ने अब दाफ पेच फसा दिया है। सीबी आई की तरफ से यह कहा गया है कि लालू यादव ने अभी तक अपनी आधी सजा पूरी नहीं की है, उनकी तरफ से दाइर की गई याचिका ही गलत है। जिसके बाद आज इस बात पर अंतिम ने आने की उमीद जागी है। कफशा आठवी से बारहवी तक के शातरों को जल्द ही मिले गी फेलोशिप। कुछ समय पहले ही बिहार के युवाओं के लिए कौशल विकास कारिक्रम की शिरुवात की गई थी, जो इसका लाफ अब तक बिहार के कुल मिलाकर 14,32,000 युवा आसानी से उठा रहे हैं। पेश किये गए आकड़ो के नुसार, इसमें ज्याद से ज्यादों युवाओं को जोडने की सरकार अब कोशिश कर रही है, जिसके तहट ही अब सरकार ने युवाओं को इस कारिक्रम से जोडने के लिए फेलोशिप प्रोग्राम की शिरुवात की थी, इसको लेकर आज से पने वाले बजट सत्र में भी विशेश प्रावधान तयार किया जाएगा, श्रम संसादन विभाग ने इसकी जानकारी पेश कर दी है, इतना ही नहीं यह भी साफ कर दिया गया है कि युवाओं को कोशल विकास का प्रसिक्षिन के दौरान ही, इच्छोक युवाओं को रो सिध गायक संगीतकार और अभिनेता पंकज मलिक ने आजी के दिन 1978 में दुनिया को अलविदा कहा था, भारत में 1986 में पहली बार कम्प्यूटरी कृत रेलवी आरक्षन टिकेट के शिरुवात आजी के दिन से हुई थी, 1630 में मराठा सामराजु के पहले साशक छत्रपती श अप्तिजस्वी आदव ने पटना लोडते ही लालु यादव की सिहत को ले कर दिया बड़ा अपडेट, लालु प्रसाद यादव को हाली में ICU से नॉर्मल बॉर्ड में शिफ्ट किया गया है, जिसके बाद से लगातार उनकी तवियत से जुड़ी जानकारी का उनके प्रस लाद चल रहा है, नियायाले पर भरोसा है, बेल जरूर मिलेगी, आपको बता दे, आज से शुरू होने वाले बजट सत्र के लिए ही नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव बीते दिन बिहार वापस लोटे हैं, हाला कि अभी पूरा परिवार दिल्ली में लालु यादव के पास है, होली से पहले मिथलावासियों को मिलेगी बड़ी सौगात, होली से पहले ही मिथलावासियों को बड़ी सौगात मिलने वाली है, जिसके बाद अब यहां के लोगों के लिए दिल्ली जाना और आना आसान हो जाएगा, वहीं अब स्पाइस जट ने यहां से दिल् विमानों के पार किया जा सकता है विमानन सेवा की दुनिया में दर्भंगा हर दिन नई उचाईयों को छू रहा है जिसके बाद अब यहां से नई दिल्ली के लिए एक ही जगह दो नियमित उड़ान शुरू कर दी गई है बिहार में खनिच पदार्थों का अवैद खनन करना होगा महगा प्रदेश के अलग-अलग जिलो में बालू खनन से लेकर पत्थरों तक का अवैद कारोबार सरकार के लिए बड़ी समस्या रही है जिलो में अधिकारियों के आँखों में धूल जोक कर लगातार बालू पत्थर का अवैद कारोबार चल रहा था मगर अब खनिच पदार्थों के अवैद खनन परिवहन सक्ती और बढ़ने वाली है इसको लेकर सरकार अवैद खनन और इसके परिवहन पर नियंतरन के लिए ड्रोन की मदद भी ले सकती है इसको लेकर केंद्री सरकार ने भी मनजूरी दे दी है इसी खनन को काबू करने के लिए ही सरकार ने अब सक्ती दिखाना शुरू कर दिया है अब बिहार में राजस्व जुटाने पर सरकार की रहेगी पैनी नजर बिहार सरकार अब राजस्व जुटाने की पहल करती नजर आने वाली है जिसके तहट खान एवं भूतत विभाग पर सरकार पैनी नजर बना कर रखने वाली है खबरों की मारे तो पट्री से उर्थ विवस्था को वापस से पट्री पढ़लाने के लिए ही सरकार आज से शुरुख होने वाले बजट सत्र में टाक्स बढ़ाने करने नहीं ले सकती है जिसके तहट बिहार सरकार अपनी नजर राजस्व को बढ़ाने पर रख कर चल रही है शराब बंदी के बाद से इसके व्यापार से आने वाला राजस्व में भी सरकार को काफी नुकसान का सामना करणा पड़ा था जोसके बाद से ही अब सरकार की नजर खान और भूतत विभाग से आने वाले राजस पर है इतना ही नहीं आज पेश होने वाले बजट में रोजगार के लिए भी राश्वी आवंटित करने पर सरकार विचार विमर्श कर सकती है बिहार के सौसे ज्यादा ITI बनेंगे सेंटर ओफ एक्सिलेंस बिहार के सभी ITI को सेंटर ओफ एक्सिलेंस में तबदील करने की तयारी हो रही है इसको लेकर मुख्यमतरी नितीश कुमार ने बीते दिन श्रम संसाधन विभाकेत है संचालित आई टी आई को सेंटर ओफ एक्सिलेंस थापित करने के संबंध में समिक्षा की है जुसके बाद खबरों की माने तो टाटा टेक्नोलोजी बिहार के सभी सौसे ज्यादा ओद्योगी क्रसेक्शन केंदरों को सेंटर ओफ एक्सिलेंस बनाएगी मिली जानकारे के नुसार बिहार के सभी आई टी आई में सेंटर ओफ एक्सिलेंस थापित करने को लेकर श्रमसंसादन विभाग ने मुख्य मंत्री को जानकारी दी है प्रस्तुतिकरे ने बताये गया है कि बिहार के सभी ITI में सेंटर ओफ एक्सिलेंस बनाये जाएगा रेल यात्रा में फास्स्पीड इंटरनेट के साथ मिलेगा अब ज्यादा डेटा यात्रियों के सुवधाओं को ध्यान में रखते विए अब स्टेशन पर रेल्वे ने वाइफाई की सुवधाब पहले ही मौहाया करवा दी थी बगर मौजुदा यात्रियों को केवल 30 मिनट की मुफ्त में इंटरनेट सुवधाब मौहाया करवाई जा रही है इतना ही नहीं अभी यात्रियों को केवल 350 MB ही डाटा खर्च करने का प्रावधान दिया गया है स्पीड भी नॉर्मल ही रहती है जिसके कारण कई यात्रिय इसका फायदा भी नहीं उठा पाते हैं हाला कि अब फास्ट स्पीड के लिए रेल यात्रियों को कीमत चुकानी होगी जिसके तहर्थ रेल बायर के वाइफाई होट स्पोट भागलपुर रेलवे स्टेशन पर यात्रियों के लिए वाइफाई सर्विस प्लान का विकल्प जोड़ा गया है पेड प्लान फास्ट स्पीड के साथ मिलेगा जिसके बाद अब यात्रियों को फास्पीड के साथ ज्यादा डेटा के लिए स्टेशन पर मौझूदा यात्रियों को 35 रुपए से लेकर साढ़े 88 रुपए तक खर्च करने होगे काजल रागवानी के आरोप के बाद खेसारे लाल यादव ने दिया जवाब भोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री के सुपर हिट जोड़ी खेसारे लाल यादव और काजल रागवानी के बीच इंदनों कुछ भी ठीक नहीं है और हाली में दोनों के बीच बड़ा जब्रा होने इसे सुर्खिया लगातार बनी हुई है दरसल खेसारी ने काजल पर उन्हें धोखा देने का आरोप लगाया है भही अब काजल ने भी जवाबी हमले में कहा कि वो मेरे बारे में गलत बाते फैला रहे हैं अगर मैं उन पर धोखा देने का आरोप लगाऊंगी तो बहुत बाते हो सकती है जिसको लेकर अब खेसारी लाली अदव ने भी अपना बयान जारी किया है जिसकी तहट उन्हाने कहा है कि मेरी जनता ही है जो मुझे प्यार करती है आईपेल के इतिहास में सबसे महंगे खिलाडी बने मौरिस बीते दिन इस साल खेले जाने वाले आईपेल के आउक्षन का काम क्या गया अगर हम चान्दी की बात करें तो चान्दी का भाव प्रती किलो 79,600 रुपे था इसके लावा राज़ानी पट्ना में पिट्रोल की कीमत 92.2 रुपे प्रती लीटर थी वहीं डीजल 85.8 रुपे प्रती लीटर था कल हमारे दुआरा पूछे गैं सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके रियाब का बहुत बहुत धनिवाद आप में से जिन्यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है हम कलाब का नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके नुसार आलक्षन के पैटर्ण में अब बदलाब लाने की जरूरत है या नहीं अगर है तो किस आधार पर होना चाहिए इसके जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही अगर आपे वीडियो हमारा यूट्योब पर देखरें तो मारे चानल को सब्स्क्राइब करें और बिल आइक अन दबाना ना भूले और अगर आपे वीडियो हमारा फेस्बुक पर देखरें तो उस वीडियो को लाइक करें और जादर जादर शेयर करें धन्यवाद